Good evening all of you. आप सभी लोगों का स्वागत है Focus Concepts में। फ़िलहाल देखो अपना जो पेपर चल रहा है वो फायर ऑपरेटर है और टोटल मैथ्स के यहाँ फोर्टी क्वेश्चंस हैं, जिसमें से हम फर्स्ट ट्वेंटी क्वेश्चंस पार्ट वन में कर चुके हैं, मतलब वीडियो वन में कर चुके हैं। आज सेकंड वीडियो में सेकंड पार्ट रहेगा, यानी कि अगले बीस क्वेश्चन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वन बाय वन। देखो जैसे कि आपको पहला क्वेश्चन नज़र आ रहा है इस सेकंड पार्ट का, कहता है कि एक कार एक मोटरसाइकिल का पीछा कर रही है। मतलब ऐसे समझ लेते हैं कि यहाँ कार है और यहाँ मोटरसाइकिल है। मोटरसाइकिल कार से पाँच किलोमीटर आगे है, यानी कि दोनों के बीच की दूरी है पाँच किलोमीटर। इसके अलावा हमें मोटरसाइकिल की स्पीड सेवेंटी फाइव दे रखी है और कार की स्पीड नाइन्टी दे रखी है। और पूछा हमसे जा रहा है कि ये कार इस मोटरसाइकिल को कितने टाइम में पकड़ेगी। तो देखो आपको बहुत अच्छे से पता है कि यहाँ जो इनके बीच का डिस्टेंस है ना पाँच, ये कवर होगा रिलेटिव स्पीड से। और सेम डायरेक्शन में जब दो ऑब्जेक्ट चलते हैं तो रिलेटिव स्पीड दोनों की जो बनती है वो माइनस करने में बनती है। तो नब्बे में से जब आप सेवेंटी फाइव माइनस करोगे तो यानी पंद्रह की स्पीड से ये पाँच किलोमीटर कवर करेगी कार, और इसको वन बाय थ्री आर लगेंगे। और यही हमसे पूछा जा रहा है, तो इसलिए एक बटे तीन घंटे इसका होगा आंसर। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर टू, जैसे कि आपको बार ग्राफ दिखा रखा है और इस बार ग्राफ में आपको पांच कंपनीज़ के बारे में बताया है कि ये पांच कंपनीज़ कितना तो उत्पादन करती है वॉशिंग मशीन का और कितनी खपत। अब ये जो रेड कलर है ये खपत को बता रहा है और जो ब्लू कलर है वो उत्पादन को। क्या पूछा है सीधा चलते हैं क्वेश्चन पर। कहता है कि गोदरेज और लॉयड की खपत का क्रमशः अनुपात क्या है। अब देख पा रहे हो कि जो गोदरेज की खपत है ना, रेड कलर से जो आपको नज़र आ रही है वो थर्टी फाइव नज़र आ रही है, और उसी तरीके से लाइट में ये खपत आपको नज़र आ रही है पैंतालीस। तो बस सिंपली हमें इन दोनों का रेशियो बनाना है, जो कि आपको नज़र आ रहा है सेवन इस टू नाइन बनता हुआ। बस यही इस क्वेश्चन का आंसर है। इसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। क्वेश्चन नंबर थ्री जो है वो सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट से मिलकर बना है। यहाँ कहता है कि भाई किसी राशि पर, मतलब कोई प्रिंसिपल है, तो उस राशि पर दो वर्षों का जो चक्रवृद्धि ब्याज है वो सीधा सीधा ना बता के मतलब थोड़ा सा घुमाने की कोशिश की है। कहता है कि वो ब्याज बिल्कुल उतना ही है जितना इस बारह सौ छत्तीस पर आठ वर्षों का इस ब्याज दर पर साधारण ब्याज है। तो मतलब अगर जो हम बारह सौ छत्तीस का आठ वर्षों का ब्याज निकाल ले छः परसेंट की दर से, तो वो दो साल का ना चक्रवृद्धि ब्याज माना जाएगा। अब देखो सिंपल इंटरेस्ट में आप समझते हो कि भाई अगर हर साल छः परसेंट दर है तो आठ वर्षों में तो हमें अड़तालीस परसेंट मिलेगा, वरना आप छः बटे सौ इंटू आठ भी लिख सकते हो। तो इसको देखो पूरा कैलकुलेट मत करो, इसको यहाँ लिखा रहने देते हैं। बस ये समझना है कि भाई ये दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज है, मतलब सी आई है। अच्छा, चक्रवृद्धि ब्याज के लिए भी जो दर है वो छः परसेंट ही है। तो अब हम दो साल में ना रेशियो बनाएंगे प्रिंसिपल और अमाउंट का सी आई से। तो जैसे कि आप समझते हो कि भाई छः परसेंट की फ्रैक्शन तीन बटे पचास होती है। तो इसका मतलब है कि अगर जो प्रिंसिपल पहले वर्ष पचास होगा तो तिरपन रुपये बन जाएगा वो, और दूसरे साल भी पचास से तिरपन हो जाएगा। तो कहने का मतलब है कि अगर हम इनका स्क्वायर कर दें तो हम कह सकते हैं कि भाई अगर हम पच्चीस सौ रुपये निवेश करें सी आई पर दो वर्षों के लिए छः परसेंट ब्याज की दर पर, तो हमें ये पैसा ना अट्ठाईस सौ नौ रुपये मिलेगा ब्याज समेत। और इन दोनों का जो अंतर है जो आपको नज़र आ रहा है तीन सौ नौ, वो असल में दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज है रेशियो में, मतलब यूनिट्स में। जबकि ये वैल्यू हमें पता है किसके बराबर है, बारह सौ छत्तीस गुना अड़तालीस बटे सौ के। तो यहाँ से ना हम एक यूनिट की वैल्यू निकाल सकते हैं, और एक यूनिट की वैल्यू निकालने के लिए कुछ नहीं करना, देखो मैं यही बता देता हूँ, सिंपली तीन सौ नौ इधर आ जाएगा नीचे, और आप देख पा रहे हो तीन सौ नौ पूरा चार बारी में काटता है बारह सौ छत्तीस को, और चार ने काटा पच्चीस बारी। तो एक यूनिट की वैल्यू ना अड़तालीस बटे पच्चीस हो जा रही है, और निकालना हमें मूलधन है जो कि पच्चीस सौ यूनिट है। तो पच्चीस सौ यूनिट की वैल्यू क्या होगी, जबकि एक यूनिट की वैल्यू अड़तालीस बटे पच्चीस है। तो इसको जब आप कैलकुलेट करोगे तो यहाँ से आपको फोर्टी एट हंड्रेड मिल जाएगा, और यही इस क्वेश्चन का आंसर है। तो मतलब थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन था ये। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। इसके बाद देखो मिक्सचर एलिगेशन से क्वेश्चन है, कहते हैं कि भाई एक मिश्रण में तांबा और जस्ता फाइव रेशियो टू में है, और टोटल जो हम दिखा रहे हैं ना सात यूनिट, ये हमें बता रखा है कि भाई टोटल इसकी मात्रा साढ़े सत्रह है। तो सात यूनिट की वैल्यू साढ़े सत्रह है, जब साढ़े सत्रह को सात से डिवाइड करोगे तो एक यूनिट की वैल्यू ढाई मिल जाएगी आपको। तो जब यहाँ पर भी हम ढाई ढाई से गुना करेंगे तब हमें पता चलेगा इस साढ़े सत्रह में से भाई साढ़े बारह तो है तांबा, जिसको हम बारह पॉइंट पचास भी लिख सकते हैं, और पाँच होगा यहाँ पर जस्ता। इसके बाद कहता है कि भाई इसमें वन पॉइंट ट्वेंटी फाइव जस्ता और मिला लो, तो तांबा तो देखो अभी भी साढ़े बारह ही रहेगा, जबकि जस्ता छः पॉइंट पच्चीस हो जाएगा। और हमसे इसका रेशियो पूछा जा रहा है, आपको नज़र आ रहा होगा छः पॉइंट पच्चीस का ये दुगना होता है, तो यानी कि टू रेशियो वन हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव फिर से उसी डाटा पर है, देखो जहां हमें बता रखा था कि पांच कंपनीज वॉशिंग मशीन का कितना उत्पादन और कितनी खपत करती है। तो सीधा चलते हैं, क्या पूछा है, पूछा जा रहा है कि जो ओनिडा की खपत है वो आई एफ बी की खपत का कितना प्रतिशत है। तो देखो ओनिडा की खपत आपको नज़र आ रही होगी, खपत का मतलब रेड कलर, और वो है थर्टी। तो पूछा जा रहा है ये जो तीस है ना भाई कितना परसेंट है, किस नंबर का, इस नंबर का, मतलब ये नंबर है आपका ट्वेंटी फाइव, और परसेंट के लिए आप सौ कर दो। तो इसको कैलकुलेट करोगे तो पता चलेगा कि भाई एक सौ बीस परसेंट है, यही इसका आंसर है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, फटाफट से इसको पढ़ते हैं। कहता है यदि प्रत्येक छात्र को दिन में दो सौ चालीस ग्राम भोजन दिया जाए तो एक छात्रावास यानी कि एक हॉस्टल में पैंतीस दिनों के लिए तीन सौ छात्रों के लिए भोजन पर्याप्त होता है। अगर जो एक सौ अस्सी और छात्र आ जाते हैं, शामिल हो जाते हैं, तो प्रत्येक छात्र के भोजन में कितनी कमी होनी चाहिए ताकि भोजन समान दिनों तक पर्याप्त रहे। अब देखो भाई, चैन रूल आपने पढ़ा है, उसी के थ्रू समझते हैं इसको। जैसे कि शुरुआत में देखो तीन सौ छात्रों के लिए ये खाना था और तीन सौ में से जो हर एक छात्र को चाहिए ना, जो उसकी एफिशिएंसी है वो दो सौ चालीस है, इतना खाना चाहिए एक को, तो तीन सौ को इतना चाहिए। अच्छा, ये खाना पैंतीस दिनों के लिए है। अब क्या हो रहा है कि इसी खाने को ना देखो एक सौ अस्सी और भी खाएंगे, तो तीन सौ में एक सौ अस्सी आप जोड़ोगे तो चार सौ अस्सी लोगों के लिए अभी खाना चलाना है। और अब कितना एक छात्र खाएगा वो हमें कैलकुलेट करना है, जबकि खाना उतने दिन चलना चाहिए यानी कि पैंतीस दिन। तो देखो एफिशिएंसी हम यहाँ से निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे, पैंतीस से पैंतीस कटा और दो सौ चालीस से ये नंबर भी आप देख पा रहे हो दो बारी में कटा और दो से ये नंबर डेढ़ बारी में, यानी कि अब जो प्रत्येक छात्र खाना खाएगा ना वो डेढ़ सौ ग्राम खाएगा, जबकि पहले एक छात्र दो सौ चालीस खाता था। तो पूछा जा रहा है कमी कितने की हुई, तो दो सौ चालीस में से आप डेढ़ सौ घटाओगे तो नब्बे ग्राम की कमी हुई, यही इसका आंसर है। चलते हैं इसके बाद अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर सेवन्थ पर। देखो फिर से ये उसी डाटा पे क्वेश्चन है, वॉशिंग मशीन वाले पे। तो पूछा क्या है देखते हैं, सभी कंपनियों द्वारा वॉशिंग मशीन का औसत उत्पादन क्या है। अब देखो जो उत्पादन है वो रिप्रेजेंट हो रहा है ब्लू कलर से, तो आपको ये सभी ब्लू वाले नंबर्स जोड़ने हैं और divided by number of terms जो कि पाँच है। तो चलिए जोड़ना शुरू करते हैं, पच्चीस और तीस यानी कि पचपन, पचपन और चालीस नाइन्टी फाइव, नाइन्टी फाइव में आप पच्चीस जोड़ोगे तो एक सौ बीस हो गया, और एक सौ बीस में जब आप पैंतीस जोड़ोगे तो एक सौ पचपन हो गया।
और क्योंकि ये पाँच है तो पाँच से डिवाइड कर दो, तो औसत उत्पादन ना इकतीस होगा, यही इसका आंसर है। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर एट। देखो इस क्वेश्चन में बता रखा है कि रमेश किसी काम को भाई बीस दिनों में कर सकता है। तो मैं मान लेता हूँ यहाँ पर टोटल वर्क ना ट्वेंटी है और रमेश क्योंकि बीस दिनों में कर सकता है इस काम को तो उसकी क्षमता एक होगी। कहता है वह पाँच दिनों तक काम करता है, तो इन पाँच दिनों में जो रमेश काम करेगा भाई एक की क्षमता से वो पाँच ही करेगा। कहता है कि शेष काम को भावेश, अब एक नया आदमी यहाँ है भावेश, तो उसने कितना काम किया है शेष यानी कि पंद्रह, और कितने टाइम में किया है दस दिन में, तो यानी कि भावेश की क्षमता डेढ़ होगी। अब हमसे पूछा जा रहा है कि दोनों मिलकर उस काम को एक साथ कितने समय में पूरा करेंगे। तो देखो काम तो बीस ही रहेगा और दोनों की क्षमताएं अगर मिल जाए तो ढाई हो जाएगी, एक और डेढ़, तो टोटल आठ दिन लगेंगे काम पूरा होने में। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। देखो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में एक आपको टेबल दे रखी है और बता रखा है कि भाई पांच छात्र हैं और पांच छात्र इनमें मतलब कितनी चॉकलेट वितरित होती है और प्रति चॉकलेट का जो मूल्य है वो हमें दे रखा है। तो सीधा देखते हैं क्या पूछा है। कहता है दिए गए प्रत्येक छात्र द्वारा वितरित चॉकलेट की औसत संख्या ज्ञात करें। तो यहाँ में देखो मूल्य से कोई मतलब नहीं है, सिंपली इन नंबर्स का एवरेज निकालना है। तो चलो एवरेज निकालते हैं इनका। सबसे पहले इनको जोड़ना है। देखो जैसे ऊपर का ये आठ चार दो सब छोड़ दो आप, इसको सत्तर मानते हुए जोड़ो, सत्तर और पचास एक सौ बीस और अस्सी दो सौ, उसके बाद तीन सौ बीस और तीन सौ पचास। अब ऊपर का जोड़ते हैं तीन सौ अट्ठावन और चार तीन सौ बासठ और दो तीन सौ चौंसठ और तीन सौ चौंसठ और छः तीन सौ सत्तर। अच्छा नंबर ऑफ़ टर्म्स कितनी है, एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच से डिवाइड करने पर आपको मिलेगा सेवेंटी फोर। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। देखो क्वेश्चन नंबर टेन फिर से टाइम एंड वर्क का है। कहता है ए की कार्य क्षमता बी से दुगनी है, मतलब अगर बी की कार्य क्षमता को हम एक मान लें तो ए की भाई दो होगी। कहता है दोनों मिलकर किसी काम को बारह दिनों में पूरा कर सकते हैं, जबकि दोनों मिलकर एक दिन में तीन काम कर पा रहे हैं, आप देख रहे हो, और ये तीन काम बारह दिनों तक किया है तो इसका मतलब टोटल छत्तीस काम किया है इन्होंने, तो ये छत्तीस होगा टोटल वर्क। और अभी यही छत्तीस वर्क हमें बी से करवाना है। तो देखो बी की क्षमता एक है और वो छत्तीस काम करने में छत्तीस दिन ही लेगा, तो आसान सवाल था ये। चलते हैं इसके बाद।
क्वेश्चन नंबर इलेवन फिर से सेम टेबल पर है और देखते हैं अब की बारी क्या पूछा जा रहा है। विपिन और चांद द्वारा खर्च की गई राशि के बीच का अंतर ज्ञात करें। तो देखो ये है विपिन और ये है चांद। तो विपिन ने जो पैसा खर्च किया है ना, देखो वो है fifty four into twenty five और चांद ने जो पैसा खर्च किया है वो है एट्टी टू इंटू फिफ्टीन। अब आप चाहो तो इनको सिंपल सिंपली मल्टीप्लाई करके डिफरेंस ले सकते हो, वरना आप चाहो तो कुछ कॉमन भी ले सकते हो, जैसे 54 और 82 में मुझे नज़र आ रहा है कि मैं दो को कॉमन ले सकता हूँ और उसी तरीके से 25 और 15 में 5 को। तो जब मैं इतना कॉमन ले लूँगा ना, देखो यहाँ बचेगा 27 गुना पाँच जो कि 135 होता है, यहाँ बचेगा 41 इंटू थ्री जो कि 123 होता है। अब ब्रैकेट में डिफरेंस आपको 12 नज़र आ रहा है, उसको 10 से गुना करोगे तो 120 रुपये आंसर होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में बताया कि एक रेलगाड़ी जिसकी स्पीड छिहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा है, तो छिहत्तर की स्पीड से चलते हुए चार किलोमीटर प्रति घंटे की गति से समान दिशा में चलते हुए एक व्यक्ति को छः सेकंड में पार करती है। तो रेलगाड़ी की लंबाई बतानी है। अब जब आदमी को पार करने के लिए रेलगाड़ी चलती है ना, तो वो डिस्टेंस बिल्कुल लंबाई जितना होता है। तो मतलब यहाँ पर हम डिस्टेंस निकाल ले, वही ट्रेन की लंबाई होगी। और डिस्टेंस आपको पता है स्पीड इंटू टाइम होता है। अच्छा, स्पीड जो यहाँ होगी ना, देखो सेम डायरेक्शन है, अभी ऊपर भी हमने डिस्कस किया था, ऐसे में स्पीड माइनस होती है। तो छिहत्तर में से आप चार घटाओगे तो बहत्तर होगी। हालांकि वो किलोमीटर प्रति घंटे में होगी, तो मीटर पर सेकंड में बनाने के लिए पाँच बटे अट्ठारह करना होगा और इंटू में टाइम जो कि दे रखा है सिक्स। तो आप सिंपली इसको सॉल्व करोगे तो चौबीस गुना पाँच यानी कि इस ट्रेन की लंबाई 120 मीटर होगी। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। देखो अगला क्वेश्चन फिर से सीआई और एसआई का है। युवराज ने क्या किया कि तीन वर्षों के लिए चार परसेंट प्रति वर्ष साधारण ब्याज पर पंद्रह हज़ार रुपये उधार लिए और तुरंत वो क्या करता है, इस पैसे को किसी दूसरे आदमी को दे देता है और वो देता है उसको चक्रवृद्धि ब्याज पर दो वर्षों के लिए बारह परसेंट की दर से। तो ऐसे में क्या हुआ होगा, युवराज को ना कुछ फ़ायदा मिला होगा। वो कितना फ़ायदा मिला है लेन देन में वो हमसे पूछा है। तो देखो प्रिंसिपल तो यहाँ पर सेम ही है पंद्रह हज़ार। तो हम काम करेंगे पहले परसेंटेज में। अब युवराज ने जो तीन वर्षों के लिए लिया है चार परसेंट पर, तो इसका मतलब है उसे कुल मिलाकर ना बारह परसेंट ब्याज देना है।
और युवराज के पास आ कितना ब्याज रहा है? तो देखो बारह परसेंट के हिसाब से दो बारी ब्याज मिला है उसको सी आई। और दो बारी का कंबाइंड सी आई बनाने के लिए पहले भी मैंने आपको बताया है x plus y plus x y by hundred से निकाला जा सकते हैं। तो एक्स और वाई दोनों ही बारह है, यानी बारह और बारह चौबीस, और इधर बारह गुना बारह एक सौ चवालीस बटे सौ जो कि एक पॉइंट चवालीस होते हैं। तो कुल मिला के ना ये पच्चीस पॉइंट चवालीस हो जाएगा जब आप कैलकुलेट करोगे कि उसे जो खुद ब्याज मिला है भाई वो इतना मिला है। तो ऐसे में उसे फ़ायदा कितना मिला? तो आप बोलोगे दोनों का अंतर कर लो और वो अंतर बनेगा तेरह पॉइंट चवालीस। तो सिंपली हमें करना क्या होगा, इस पंद्रह हज़ार का तेरह पॉइंट चवालीस परसेंट निकालना होगा। और जब तेरह पॉइंट चवालीस परसेंट आप निकालोगे तो कैलकुलेट करने में मतलब ईज़िली मिल जाएगा, आप इसको कर लेना। मैं एक बारी करके दिखा देता हूँ चलो आपको। मतलब पंद्रह हज़ार का तेरह पॉइंट चवालीस परसेंट, तो जब ये डेसिमल आप हटाओगे ना एक और हंड्रेड आ जाएगा। तो देखो तीन ज़ीरो यहाँ से घटी और पाँच दूनी दस, पाँच तीय पंद्रह, दो से जब आप इसको काटोगे तो दो गुना छः बारह, इतनी बारी कटेगा। और जब तीन से आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो दो हज़ार सोलह आपको मिल जाएगा। चलते हैं अगले पर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कहता है कि भाई 180 मीटर लंबी एक ट्रेन है और 20 मीटर प्रति सेकंड की चाल से चल रही है। फिर से देखो समान दिशा, मतलब उसी दिशा में एक आदमी भी चल रहा है 10 की स्पीड से। तो ट्रेन द्वारा व्यक्ति को पार करने में कितना समय लगेगा? अब टोटल डिस्टेंस जो ट्रेन को चलना है वो खुद की लंबाई जितना चलना है, अभी ऊपर भी समझाया है आपको। और दूसरी बात, जो स्पीड यहाँ रहेगी ना वो रिलेटिव होगी बीस माइनस दस यानी दस, तो अट्ठारह सेकंड लगेंगे। यही इस क्वेश्चन का आंसर है। चलते हैं इसके बाद अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में कहता है कि भाई कितने वर्षों में इतनी ब्याज दर से किसी राशि पर साधारण ब्याज मूलधन के बराबर होगा। अब देखो ऐसी परसेंटेज को ना फ्रैक्शन से समझना चाहिए। वन बाय सिक्स में सिक्स तो माना जाएगा प्रिंसिपल और एक आपका माना जाएगा सिंपल इंटरेस्ट, और वो भी एक साल का। तो आप देख पा रहे हो एक साल में एक रुपया मिल रहा है आपको ब्याज का, और आपको टोटल मूलधन जितना चाहिए यानी छः चाहिए, तो आप बोलोगे छः साल लगेंगे। यही इसका आंसर है। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। इस सिक्सटीन क्वेश्चन में बता रखा है एक समलंब, समलंब होता है देखो ट्रेपीजियम इस शेप में, और ट्रेपेजियम में क्या होता है कि दो तो नॉन पैरेलल साइड्स होती है ये वाली, और दो होगी आपकी ये पैरेलल साइड्स। अगर मैं इसको ए मान लूँ पैरेलल साइड में से एक को और दूसरी को बी, और इनके बीच का जो डिस्टेंस होता है जिसको हाइट बोलते हैं, तो इसका एरिया आपको पता होना चाहिए हाफ इंटू में ये समांतर साइड्स यानी कि पैरेलल साइड्स का योग इंटू में एच। तो देखो हमें इसका एरिया दे रखा है 154, उसके अलावा समांतर भुजाओं की लंबाई दे रखी है और हाइट हमसे पूछी है। तो आप इसको कैलकुलेट कर लेना। देखो एरिया जो कि 154 है तो वो बना होगा वन बाई टू इंटू समांतर भुजाओं का योग जो कि 44 बनेगा इंटू में एच। तो जब आप इसको कैलकुलेट करोगे दो से नंबर 22 बारी कटेगा और 22 इसको 7 बारी कटेगा, तो ऊंचाई जो होगी ना वो 7 सेंटीमीटर आएगी। चलते हैं इसके बाद भाई क्वेश्चन नंबर एटीन्थ में। यहाँ कहते हैं देखो सुनीता अपनी रेलगाड़ी के आने के लिए रेलवे स्टेशन पर प्रतीक्षा कर रही है, मतलब ये सुनीता है। तो क्या होता है कि विपरीत दिशाओं में चलने वाली दो रेलगाड़ियाँ, एक तो जीटी एक्सप्रेस और दूसरी मालवा एक्सप्रेस, क्रमशः सत्ताईस सेकंड और सत्रह सेकंड में प्लेटफॉर्म पर सुनीता को पार करती है। मतलब इनमें से एक ट्रेन जो सुनीता को पार करती है वो टाइम लेती है सत्ताईस सेकंड, दूसरी ट्रेन सत्रह सेकंड। अब पूछा जा रहा है कि भाई अगर ये दोनों ट्रेन एक दूसरे को तेईस सेकंड में पार करती है तो इनकी स्पीड्स का रेशियो बताओ। देखो समझते हैं इसको। सबसे पहले आपको मान लेना है कि जो स्पीड है पहली ट्रेन की वो है एक्स और दूसरी ट्रेन की है वाई। अब स्पीड इनटू टाइम डिस्टेंस को बताते हैं, जैसे कि पहली ट्रेन ने पार करने में सत्ताईस सेकंड लिए हैं, तो अगर मैं सत्ताईस को एक्स में मल्टीप्लाई कर रहा हूँ ना तो ये डिस्टेंस बन रहा है। उसी तरीके से अगर मैं सत्रह की मल्टीप्लाई वाई में कर रहा हूँ तो दूसरी ट्रेन ने इतना डिस्टेंस चला है सुनीता को पार करने में, और सुनीता को पार करने में इन दोनों ने इतना इतना डिस्टेंस चला है। जब ये एक दूसरे को पार करेगी ट्रेन तब इतना डिस्टेंस चलना होगा, और इतना डिस्टेंस किस स्पीड से चलना होगा तो आप समझते हो आमने सामने स्पीड से ऐड हो जाती है, तो आप बोलोगे एक्स प्लस वाई से, और तब जाकर जो इनको टाइम लगा वो लगा तेईस। तो बस सिंपली आपको इसको सॉल्व करना है। जब आप क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो आपको मिलेगा तेईस एक्स प्लस तेईस वाई, और इस तरफ आपको मिलेगा सत्ताईस एक्स प्लस सत्रह वाई। तो करना क्या है, देखो एक्स वाले नंबर एक तरफ कर लो, तेईस एक्स को जब यहाँ लेकर आओगे तो फोर एक्स बचा, और उधर जब सत्रह वाई को लेकर जाओगे तो छः वाई बचा, तो एक्स बटे वाई हो गया छः बटे चार, और छः बटे चार को और छोटा करें तो तीन अनुपात दो, ये इसका आंसर होगा। चलते हैं भाई अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर एटीन पर। अच्छा क्वेश्चन है, देखो यहाँ पर क्या बोला है कि एक बेलनाकार टेनिस की गेंद के पात्र में एक दूसरे के ऊपर अधिकतम चार गेंदें रखी जा सकती है। देखो इस तरीके से, मतलब ये कोई पैकेट है जिसमें हम टोटल चार गेंद रख सकते हैं, एक दो तीन चार। तो हमसे पूछा जा रहा है कि ऊपर और नीचे की गेंद क्रमशः ढक्कन और पात्र के आधार को भी छूती है। तो बिल्कुल ये बात मैंने आपको समझाई थी, ये सबसे नीचे वाली बॉल और सबसे ऊपर वाली बॉल ये टच करेगी सिलेंडर को। और यदि टेनिस की एक गेंद का आयतन 240 है, मतलब ये चार में से एक का जो वॉल्यूम है ये आपको दे रखा है 240, तो पूछा है कि पात्र का आयतन क्या होगा। देखो भाई समझते हैं, यहाँ पर होता क्या है कि मान लो कि एक सिलेंडर है और इस सिलेंडर में मैं एक बड़ी से बड़ा स्फेयर रख रहा हूँ, मतलब बड़ी से बड़ी बॉल। तो आप देख पा रहे हो कि भाई जो ये जो बॉल मैंने रखी है ना, तो सिलेंडर के लिए ये हाइट है और स्फेयर के लिए डायमीटर है, या फिर बहुत सरल भाषा में आपको समझ आ रहा होगा, ये हाइट जो सिलेंडर की है तो ये बिल्कुल इस स्फेयर के डायमीटर के बराबर है, यानी टू आर के बराबर है। और अगर मैं इन दोनों के आयतनों का अनुपात बनाऊं, मतलब सिलेंडर का जो आयतन होता है वो आप समझते हो पाई आर स्क्वायर एच होता है, उसी तरीके से जो स्फेयर का वॉल्यूम होता है आयतन, वो चार बटे तीन पाई आर क्यूब होता है। तो होगा क्या, देखो पाई से पाई कट जाएगी, इस तीन को आप इधर ले आओ, इधर मैं करके दिखा देता हूँ आपको। तो आप इसको लिखोगे तीन गुना में, अच्छा आर का मतलब जैसे कि हम यहाँ आर स्क्वायर लिखा रहने देते हैं, कोई नहीं, और एच को कन्वर्ट कर लेते हैं। देखो एच की जगह हम लिख सकते हैं टू आर, और वहाँ बचा चार आर क्यूब। तो होगा क्या, देखो आर स्क्वायर और आर ने ना आर क्यूब बना दिया, वो तो कैंसिल आउट हो गए। तो कुल मिला के जो यहाँ रेशियो मिला वो आपको मिल रहा है थ्री रेशियो टू। इसको आप एक बार नोट कर लेना, और कंक्लूज़न क्या निकलता है मैं आपको बता देता हूँ दोबारा से। कंक्लूज़न ये निकला कि अगर कभी भी भाई सिलेंडर के अंदर आप बड़े से बड़ा स्फेयर रखोगे तो सिलेंडर और इस स्फेयर का जो वॉल्यूम का रेशियो बनेगा ना, वो आपका थ्री रेशियो टू बनेगा। अब देखो जैसे यहाँ पर एक गेंद का आयतन आपको बता रखा है, मतलब स्फेयर का 240 बता रखा है, जो कि 120 गुना है, मतलब दो यूनिट की वैल्यू अगर 240 है तो एक की वैल्यू 120 हुई, तो इस तीन यूनिट की वैल्यू 360 हुई। तो कहने का मतलब है कि मतलब ये जो बड़ा सिलेंडर है ना, जिसको हमने टोटल चार पार्ट्स में बांट लिया था, तो एक पार्ट का, इतने पार्ट का एरिया मतलब वॉल्यूम 360 है, तो पूरे सिलेंडर का 360 गुना चार यानी कि 1440 वॉल्यूम होना चाहिए, और यही इस सवाल का आंसर है। चलते हैं भाई इसके बाद क्वेश्चन नंबर 19। देखो फिर से उसी टेबल पर क्वेश्चन है, कहता है कि अमन द्वारा खर्च की गई कुल राशि ज्ञात करें। तो अमन ने भाई देखो 78 चॉकलेट ली है और एक चॉकलेट की कीमत साढ़े बारह है। अच्छा, साढ़े बारह को आप पच्चीस बटे दो भी लिख सकते हो, और दो जब काटेंगे इसको थर्टी नाइन टाइम्स, तो आप इसको सिंपली मल्टीप्लाई कर लेना और मल्टीप्लाई करने पर आपको नौ सौ पिछहत्तर रुपये मिल जाएंगे। चलते हैं बिल्कुल लास्ट क्वेश्चन इस पेपर का, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। इस बीसवें सवाल में देखो आपको बता रखा है एक आयताकार टैंक है और उसकी गहराई बासठ सेंटीमीटर है, मतलब ये गहराई बासठ है। कहता है कि अगर इसमें से तीन हज़ार सेंटीमीटर क्यूब पानी निकाल लिया जाए, मान लो कि इतना पानी मैं निकाल लेता हूँ, तो इसकी जो गहराई है ना वो चार सेंटीमीटर कम हो जाती है। तो टैंक में कितने सेंटीमीटर क्यूब पानी को रखा जा सकता है। अब आपने देखा भाई जैसे ही ये तीन हज़ार लीटर मैंने निकाला, तीन हज़ार सेंटीमीटर क्यूब सॉरी मैंने निकाला, तो ये चार सेंटीमीटर हाइट के बराबर होगा। तो आप टोटल बासठ की वैल्यू निकाल लो भाई, तीन हज़ार बटे चार गुना में सिक्सटी टू। तो इसको जब आप सॉल्व करोगे, ये दो बारी कटा, ये इकतीस बारी, और दो से ये कटा पंद्रह सौ बारी, तो four six five double zero. तो आपको पता चलेगा टोटल इतना पानी इसमें रखा जा सकता है। तो यहाँ पे ये पेपर ख़त्म होता है, बाकी जल्द मिलते हैं अगले पेपर के साथ, जब तक आप इसको कंप्लीट करो। चलो थैंक यू.